हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है JR Classes में। तो मेरा नाम है रवि। तो आज की वीडियो को हम करते हैं शुरू। और आज आप पीछे से देख रहे होंगे मेरा कोई बोर्ड नहीं लगा हुआ है, क्योंकि आज हम आपकी पढ़ाई की बातें नहीं करने वाले हैं, यानी कि हम सिलेबस की बातें नहीं करेंगे। हम आज वो बात करेंगे जो आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है। हम वो बात करेंगे आज आपके सिलेबस से थोड़ा सा हटके, जिसमें हम बात करेंगे आपके आने वाले एग्ज़ाम में जो रुकावटें होती हैं उनके बारे में, कैसे हम हैंडल करते हैं अपने एग्ज़ाम को, कैसे हम एग्ज़ाम पर सफलता पा सकते हैं, कौन-कौन सी बाधाएं हैं जिनको हम अपनी दैनिक जीवन में फेस करते हैं और वो हमारे लिए रुकावट बन जाती है। जब आपका रिज़ल्ट आता है तब बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं कि रिज़ल्ट आने के बाद सर पकड़ के बैठ जाते हैं, रोने लग जाते हैं और बहुत सारी चीज़ें करने लग जाते हैं, मतलब दुनिया से कट जाते हैं। लेकिन वो कभी क्या इस बात को मानते हैं, क्या उन्होंने कौन-कौन सी गलतियां की हैं, कभी उन्होंने अपने आप को एनालाइज किया है, कभी अपने जो असफलताएं हैं उन चीज़ों का परीक्षण किया है। अगर आप इन चीज़ों का परीक्षण नहीं करेंगे तो आपका जो आने वाला एग्ज़ाम है तो उसमें आप कैसे सही कर पाओगे। तो मेरा यही मानना है कि बहुत से बच्चे यहाँ पर जो भी आज मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, ज़रूर आप तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आप तभी इस चैनल पर आए हैं और तभी आप इस वीडियो को देख रहे हैं। तो मेरा आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि आप अच्छी तरीके से तैयारी कीजिए। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत नॉलेजेबल होते हैं, जिनको मतलब सिलेबस भी कंप्लीट कर चुके होंगे और जिन्होंने लगभग लगभग पढ़ ही लिया होगा, और उनसे अगर कोई भी क्वेश्चन पूछो तो हो सकता है वो सारे क्वेश्चन का आंसर दे दे, लेकिन लास्ट एग्जाम में क्या होता है वो नहीं कर पाते, एग्जाम में नहीं कर पाते। एग्जाम के बाद जब घर आते हैं तब उन्हें पता चलता है कि यार ये क्वेश्चन मेरा गलत हो गया, ये क्वेश्चन गलत हो गया, मेरा तो नहीं हो पाया। तो ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो कि फिर नेगेटिव डायरेक्शन में चले जाते हैं, मतलब नेगेटिव सोच में चले जाते हैं कि यार मैंने क्या कमी की थी, मैंने तो तैयारी की थी। लेकिन क्या सही डायरेक्शन आपने एक पकड़ी है? मेरा ये मानना है कि अगर आप एक टाइम टेबल सही से बना लें दिनचर्या का, जिसमें आपका सिलेबस और आपका एग्ज़ाम, इससे अलावा कुछ नहीं होना चाहिए। और देखो बहुत से लोग तैयारी कर रहे हैं तो ये कोचिंग कर रहे होंगे, कोई जॉब कर रहा होगा, कोई कॉलेज जा रहा होगा और कोई घर पे बैठ के भी तैयारी कर रहे होंगे। ऐसे में आपके पास, आपके आसपास बहुत से लोग होंगे, आपके दोस्त होंगे जो आपके साथ दिनचर्या में शामिल होंगे। तो क्या होता है, कोई एक दोस्त का प्लान बन जाए कि यार आज घूमने जाना है, या फिर कुछ भी प्लान बन जाए, तो क्या करते हो आप, किताब रखी बैग में और चले गए उनके साथ घूमने, और आपका पूरा तीन चार घंटे कैसे बीत जाते हैं आपको पता भी नहीं चल पाता है। ये होता है आपका कंफर्टेबल जोन, यानी कि आप अभी सुख शांति वाले माहौल पर जा रहे हैं जहाँ पर आपको मज़े आ रहे हैं, मतलब एक इंजॉयमेंट आप कर रहे हो वहाँ पर, और ये सोच रहे हो कि यार ये ही ज़िंदगी है और ऐसी ज़िंदगी पता नहीं बार बार मिले या ना मिले जिसमें मैं इस तरीके से अपने दोस्तों के साथ घूमूँ या ना घूमूँ। पर यकीन मानो दोस्तों, ज़िंदगी में कुछ ही लोग ऐसे होते हैं जो आपके साथ होते हैं, जो हमेशा आपका साथ देते हैं। बचपन से लेके अभी तक आपके कितने दोस्त बने हैं और कितने दोस्त आपके साथ अभी तक हैं, इस चीज़ को आप ऑब्जर्व करो। आप समझोगे कि, कि एक या दो ही इंसान ऐसे हैं जो आपके परिवार से बाहर, आपकी फैमिली से बाहर आपके लिए चिंतित हैं या फिर आपसे रूबरू हैं और उन्हें आपसे फ़र्क पड़ता है। और कितने ऐसे लोग हैं जिनको आप अभी से, बचपन से लेके अभी तक कितने दोस्त न जाने आपके बने होंगे, न जाने कितने लोगों से आप मिले होंगे और कितने लोगों के लिए आप आज सीरियस हो, कितने लोगों के लिए आप आज उनकी लाइफ के लिए तत्पर हो, उनके लिए रूबरू रहते हो। तो आप भी लगभग एक या दो ही लोग ऐसे होंगे जिनके लिए आप हमेशा साथ रहते होंगे। तो यार ये दोस्ती, ये और माहौल तो हर हमेशा मिलता ही रहेगा। अगर आप एग्ज़ाम निकाल लोगे तो वहाँ पर भी फिर नए लोग आएंगे, नए लोग आप से, आप लोगों से जुड़ेंगे, तो फ्रेंड सर्कल बढ़ता ही जाएगा। लेकिन आपकी ज़िंदगी में कुछ ही लोग ऐसे होंगे, एक या दो लोग, ज़्यादा से ज़्यादा मैं मानता हूँ दो लोग ऐसे हो सकते हैं, और कम से कम एक तो ऐसा व्यक्ति होगा या एक इंसान ऐसा होगा जो कि हर हमेशा आपका साथ देता है। लेकिन आप कर क्या रहे हैं? आप कर रहे हैं वो चीज़ें, आपका फ्रेंड सर्कल सात आठ लोगों का है या कितने ही भी लोगों का हो सकता है। किसी एक व्यक्ति ने फ़ोन किया और आप फ़ोन उठा के चले गए और अपनी तैयारी जो आप पढ़ रहे थे वो सारा हो गया चौपट। लेकिन उसी वक्त जो सिलेक्शन ले रहा होता है, जिनके सपने ऊंचे होते हैं, जो एक जुनून जोश से तैयारी कर रहा होता है, वो उस समय पढ़ाई कर रहा होता है, रिवीजन कर रहा होता है, प्रैक्टिस सेट कर रहा होता है। लेकिन आप, आप क्या कर रहे हो? कब जागोगे भाई? समय आ चुका है। इतिहास दोहराता है अपने आप को, ये बिल्कुल सही बात है। उत्तराखंड के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि इतनी सारी वैकेंसी, आज आज तक आपने कभी सुना कि इतनी ज़्यादा मात्रा में कभी वैकेंसी आई है? मैंने तो नहीं सुना भाई। 2000 के बाद जब भी 2022 ये निकल चुका है, तो 2022 में जब आपके पास इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है, डेढ़ हज़ार वैकेंसी पुलिस कांस्टेबल की है और 500 के आसपास आपके पटवारी लेखपाल की है, कनिष्ठ सहायक की वैकेंसी आने वाली है, फॉरेस्ट गार्ड की आपके पास सात आठ सौ वैकेंसी है। तो इससे अच्छा मौका कब मिलेगा यार। और आपके पास ये ऐसी अपॉर्चुनिटी है, अगर आप अभी निकल गए तो भाई आपकी ज़िंदगी सेट है। आपका जो लक्ष्य है एक गवर्नमेंट जॉब का, वो ज़रूर मिलेगा आपको। लेकिन अगर आप अभी भटक गए तो इतिहास दोहराने में पता नहीं कितना समय लगेगा। 2022 तो निकल चुका है, 22 साल हो चुके हैं इतिहास को हमारे उत्तराखंड के। अभी पहली बार ऐसा हो रखा है तो न जाने कितने साल और लगेंगे कि ये दोबारा रिपीट होगा। तो आप समझ रहे होंगे आपके सपने ऊंचे हैं, लेकिन आपको उन सपनों को साकार करने के लिए उन ऊंचाइयों पर जाने से पहले जड़ मजबूत करनी पड़ेगी। अपने जो रास्ते हैं उनकी बाधाएं जो हैं उनको पार करना पड़ेगा। सही समय आए, आएगा जब तो आप ये सारी चीज़ें कर ले जाओगे। अगर अभी आपको लगता है कि यार मेरे मेरी ज़िंदगी में तो मतलब ये बेस्ट मोमेंट है कि यार मैं ये ज़िंदगी फिर न जाने कब जीऊँगा या जीऊँगी। आप सोचते हैं कि चलो यार मौका मिला है तो अभी कर लेते हैं एंजॉय। लेकिन दोस्तों ये एंजॉय करने के लिए आपके पास समय फिर से आएगा जब आपका सिलेक्शन होगा, और इससे बेहतर समय आएगा। आपके पास पैसा होगा, सब कुछ होगा, आपके पास बहुत सारी चीज़ें होंगी जहाँ पर आप इस चीज़ को और अच्छा तरीके से कर सकते हो। लेकिन कुछ समय रुक जाओ, कुछ समय कर लो। दो महीने बचे हैं, दो महीने के बाद लगातार पेपर है आपके, और जब पेपर आपके शुरू हो जाएंगे फिर आप सर पकड़ के बैठो। इससे पहले ही मैं आपसे कह दे रहा हूँ कि रिजल्ट आने से पहले अपने आप को तैयार कर लो उस एग्ज़ाम के लिए। इतिहास में एक घटना है 1919 और 1920 के बीच में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ। उसके बाद असहयोग आंदोलन गांधी जी ने छेड़ दिया था, लेकिन गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को चौरा चौरी हत्याकांड के बाद रोक दिया था। क्या कारण था? बहुत से लोग, बहुत से लोग नहीं, पूरी पूरा भारतवर्ष हर एक कोने कोने से हर एक व्यक्ति गांधी जी की अवहेलना कर रहा था, कह रहा था कि भाई हमको तो आज़ादी मिलने वाली थी, लेकिन आपने असहयोग आंदोलन को वापस लेना आपका फैसला गलत है। लेकिन दोस्तों उस समय हमारे देश में न राष्ट्रवाद की भावना जगी थी हर हर भारतीयों के अंदर, ना ही क्रांतिकारी नेता सामने आए थे, ना ही क्रांतिकारी युवा जिनको हम भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव के नाम से जानते हैं, चंद्रशेखर आज़ाद के नाम से जानते हैं, इन लोगों का यहाँ पर अभी भारत की भूमि पर भारत की स्वतंत्रता में योगदान आना बाकी था। सुभाष चंद्र बोस जिन्होंने आज़ाद हिंद फौज की स्थापना की और इतनी बड़ी सेना शामिल की भारत में, इतनी बड़ी सेना को मजबूत बनाया जो ब्रिटिश से लड़ने के लिए तैयार हुई, वो उस समय नहीं थी हमारे पास। हमारे जो भी लोग थे वो ब्रिटिश के सेना के अंदर काम करते थे, और काम करते भी क्यों ना, क्योंकि उन्हें वहाँ से वेतन भत्ता मिलता था, अपनी ज़िंदगी आर्थिक आर्थिक गतिविधियों को चलाने के लिए उनको काम करना पड़ता था। इसलिए भारतीयों का ये मानना है कि भाई जो जिनके अंडर हम काम कर रहे हैं हम नमक हलाली नहीं करेंगे। तो यही भावना थी कि हम यहाँ के जो भी सेना ब्रिटिश में थी वो ब्रिटिशों का साथ देती थी। जैसा ब्रिटिशर कहते थे भारतीयों पर ही भारतीय लोग अत्याचार करते रहते थे। यानी कि एक राष्ट्रवाद की भावना हमारे भारतीयों में उस समय नहीं जागृत हुई थी। और गांधी जी ने ये कहे कि, कि हम अहिंसा नहीं करेंगे, सॉरी अहिंसा का मार्ग अप, अपनाकर हम इस असहयोग आंदोलन को वापस कर लेते हैं। लेकिन वही गांधी जी जब भारत छोड़ो आंदोलन में हमारी सेना तैयार हो जाती है, आज़ाद हिंद फौज की स्थापना हो जाती है, सुभाष चंद्र बोस आज़ाद हिंद फौज के साथ ब्रिटिशों से लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। हमारे देश में नौ युवक, नौजवान क्रांतिकारी का एक ऐसा तबका तैयार हो जाता है जो हमेशा स्वतंत्रता के लिए तैयार होता है। हर भारतीयों में राष्ट्रवाद की भावना एकीकृत जागृत हो जाती है। और फिर इस तरीके से हम देखते हैं कि जब द्वितीय विश्व आता है, द्वितीय विश्व युद्ध जिस समय आता है, उस समय एक ऐसा मौका था हमारे पास कि अब हम आज़ादी के लिए आगे आ सकते हैं। यानी कि अब हमारे पास सही समय आ चुका है, अब हम तैयार हो चुके हैं अपनी रणभूमि पर। इसी वक्त गांधी जी देते हैं करो और मरो का नारा। जो व्यक्ति अहिंसा के मार्ग पर चलता था आज वो खुद कह रहा है कि करो और मरो। यानी कि आप समझ रहे हैं समय समय कब आता है, जब आप सारी चीज़ें तैयार कर लेते हो, अपना बैकअप प्लान पूरा कर लेते हो। ये बैकअप प्लान आपका क्या है? सिलेबस है, आपका रिवीजन है, आपकी टेस्ट सीरीज है। हथियार आपको तेज करने पड़ेंगे, प्रैक्टिस सेट आपको लगाने पड़ेंगे, और ये जो आलतू फालतू बचकानी हरकतें हैं इनसे आपको बाहर निकलना पड़ेगा। त्याग और तपस्या करनी ही पड़ेगी। त्याग किस चीज़ का? कंफर्टेबल जोन का, जो कि आप आज कर रहे हैं। ये उन लोगों के लिए है जो मार्ग से भ्रमित हो रहे हैं, ये उन लोगों के लिए नहीं है जो अच्छे से तैयारी कर रहे हैं और बिल्कुल अच्छे डायरेक्शन में जा रहे हैं। अगर आप भी मार्ग एक थोड़ा सा भटकने की कोशिश कर रहे हैं, दिवाली आ रही है, लोग दिवालियाँ मनाएंगे, उत्साह मनाएंगे, आप भी मनाओगे, लेकिन एक दायरे में, एक सीमित समय के अंतर्गत आप इन चीज़ों को करना और ज़्यादा से ज़्यादा समय आप अपनी पढ़ाई पे देना और अच्छे तरीके से इस चीज़ को तैयार करना। जब अपने अंदर इस जोश और जुनून को, जैसे कि भारतीयों में उस समय राष्ट्रवाद की भावना एक जागृत हो चुकी थी, यही भावना को आपने अपने अंदर जागृत करना है, जो कि है आपका गवर्नमेंट जॉब, जो कि है आप, आपके सपने, आपका लक्ष्य। इस लक्ष्य को पाने के लिए आपको कुछ तो त्याग करना ही पड़ेगा। इस तरीके से नहीं होगा कि जिसने बोला जहां बोला मुंह उठा के चले गए।
भाई अपनी असफलताओं से सीख लो। आप लोग जो भी वीडियो देख रहे हैं, मेरे ख्याल से एक दो तीन पेपर तो दे ही चुके होंगे, और आपने क्या गलतियां की, क्या आप इसी तरीके से उन पेपरों से पहले भी इधर उधर घूमते रहे हैं, ये भी आपने देखा होगा। लेकिन उस समय और आज में आपके पास कितने लोग साथ में हैं जो आप उस समय गए थे घूमने के लिए? मेरे ख्याल से शायद कुछ ही लोग उनमें से होंगे जो आपके साथ आज भी हैं, लेकिन बाकी वो लोग जिनके साथ आपने पार्टियां मनाई थी वो लोग आज आपके साथ नहीं होंगे। तो आप इस बात को ध्यान में रखो दोस्तों। मेरे ख्याल से अगर आप इन चीज़ों को ध्यान में रखेंगे अपने कैरियर के लिए, अपने पेरेंट्स के सपनों के लिए, अपने सपने के लिए, अगर आप सचेत हैं, जागृत हैं, तो वो दिन दूर नहीं जब आपको एक पटवारी की नौकरी, एसआई की नौकरी, पुलिस कांस्टेबल, फॉरेस्ट गार्ड, किन्हीं एक नौकरी में तो आपका सिलेक्शन हो ही जाना है। तो I hope आप अपने डायरेक्शन को थोड़ा सा चेंज करोगे, टाइम टेबल को निश्चित करोगे, खाना पीना, उठना बैठना, सोना, ये सारा सेट कर लो। सबसे बड़ी चीज़ है हेल्थ। अगर आप खाना पीना, अगर आप नाश्ता नहीं करोगे, अच्छे से खाना नहीं खाओगे, दिनचर्या आपकी बेकार चले जाएगी। नौ बजे उठोगे, दस बजे उठोगे, पूरा दिन बेकार चला जाएगा। टाइम से उठो, चार बजे उठो, पाँच बजे उठो, योगा करो, हेल्थ अपना अच्छा करो। जब आपका स्वास्थ्य सही होगा और आप मेंटली प्रिपेयर होंगे, आपका स्वास्थ्य, आपका शरीर आपका साथ दे रहा होगा, तो आप एक अच्छी तैयारी कर ले जाओगे। टाइम से सो, रात भर देखता हूँ कि बहुत से लोग होते हैं चैटिंग में लगे रहते हैं, व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम रील्स देखने में लगे रहते हैं, और न जाने वेब सीरीज़, मूवीज़, ये सारी चीज़ें अभी आपके लिए नहीं हैं। ये हैं लेकिन अभी नहीं, बाद में जब आपको सफलता मिल जाएगी, जब आपके सपने पूरे हो जाएंगे, जब आपका लक्ष्य आपके कदम चूम रहा होगा, तो उस समय आप कुछ भी करने के लिए हैं, उस समय आप इन चीज़ों को करें। अभी त्याग कीजिए, तपस्या कीजिए। महात्मा बुद्ध ने भी तपस्या की थी तभी उनको ज्ञान प्राप्ति हुई थी। ये आपने महात्मा बुद्ध की ज़िंदगी के बारे में थोड़ा सा अगर पढ़ा होगा तो तो यार तपस्या हर किसी व्यक्ति ने कर रखी है अपने लाइफ में, चाहे भीमराव अंबेडकर को ले लो, चाहे महात्मा बुद्ध को ले लो, या किसी भी एक एपीजे अब्दुल कलाम को ले लो। हर कोई व्यक्ति इन बाधाओं से पार करके अपने आप को ऊंचाइयों पर ले गया है, तो आपको भी इन ऊंचाइयों पर पहुंचना है। अगर राजा बनने का ख्वाब देखा है तो आपको करना ही पड़ेगा इस मैदान पर का सामना। राजा बनने का मतलब ये नहीं कि जैसे प्राचीन भारत में राजा रजवाड़ हुआ करते थे, वो वाले राजा की बात मैं नहीं कर रहा हूँ आज।
ठीक है, राजा बनने का मतलब है अपने सपनों का राजा, जो आपके सपने हैं, आपका गवर्नमेंट जॉब। तो I hope आप अपने सपने के लिए काम करेंगे। अगर आप इस चैनल पर अभी तक मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो मैं ये समझता हूँ कि आप अपनी लाइफ के प्रति सीरियस हैं और एक अच्छी तैयारी करेंगे। आप मेरे चैनल से जितनी भी वीडियोज़ हैं सभी को देख लीजिए, कहीं ना कहीं आपको बहुत फ़ायदा वहाँ से मिलने वाला है। आने वाला जो दो महीना है उसमें मैं आपको और अच्छी तैयारी कराने की कोशिश करूंगा और कंटेंट आपको प्रोवाइड कराऊंगा। बहुत अच्छी तरीके से मैं आपको आपका साथ देने की कोशिश कर रहा हूँ। तो बने रहिए मेरे साथ। JR Classes को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर कीजिए वीडियो, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.